नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जयवीर और आप देख रहे हैं Hindcam का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि laser welding machine का दाम क्या होता है, मतलब एक किलोवाट, डेढ़ किलोवाट, दो किलोवाट और तीन किलोवाट की laser welding machine का दाम क्या होता है, मशीन के साथ आपको कौन कौन सी एक्सेसरीज मिलती हैं उस दाम में, और लगभग मशीन की रनिंग कॉस्ट क्या होती है। तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो में आखिर तक आप हमारे साथ बने रहिएगा, ये वीडियो ज़रूर आपके काम की होगी। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको पता होगा कि laser welding machine की कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है, तो ये मशीन काम की है कि नहीं है ये आपको कैसा पता लगेगा। तो हम आपको इनवाइट करते हैं कि आप अपना सैंपल लेके आइएगा और हम आपको laser welding machine चला के आपको डेमो देंगे ताकि आपको पता लग सके कि आपके काम की ये मशीन है कि नहीं है। तो दोस्तों, जो Hindcam में हम मशीन मैन्युफैक्चर करते हैं वो वाटर कूल्ड मशीन होती है, मतलब कि जो लेज़र सोर्स होता है और जो मेरा वेल्डिंग हेड होता है उसको पानी की सहायता से ठंडा किया जाता है। इस मशीन का कैबिनेट मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। आप जो सबसे नीचे देख रहे हैं ये मशीन का वाटर चिलर है, जो मशीन के सोर्स को और मेरी गन को ठंडा करता है। और ये लेज़र सोर्स है। लेज़र सोर्स में हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं, रेकस और मैक्स। एक किलोवाट और डेढ़ किलोवाट और दो किलोवाट में रेकस और मैक्स का दाम सेम है। तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि मशीन के साथ आपको क्या-क्या एक्सेसरीज मिलेंगी। तो मशीन के साथ जैसे ये वेल्डिंग गन इस मशीन के दाम में इंक्लूडेड है, साथ में आपको कुछ इसके नोजल्स मिलते हैं, नोजल का सेट मिलता है अलग-अलग टाइप की वेल्डिंग के लिए, वायर वाली वेल्डिंग, बिना वायर वाली वेल्डिंग और कटिंग के लिए ये नोजल का सेट मिलता है। इस वाली वेल्डिंग मशीन से आप लेज़र क्लीनिंग और लेज़र कटिंग दोनों कर सकते हैं। साथ में सोर्स, चिलर, ये दोनों चीज़ इंक्लूडेड है। साथ में मशीन के साथ आपको वायर feeder भी आता है। वायर feeder का इस्तेमाल, जैसे मेरी वेल्डिंग में थोड़ा गैप हो या मैं मोटी थिकनेस वेल्ड कर रहा हूँ तो वायर feeder का इस्तेमाल हमको करना पड़ता है। तो जो हम दाम बताएंगे उसमें ये सारी चीज़ें इंक्लूडेड होंगी, वायर feeder, मेरी वेल्डिंग का सोर्स, चिलर, ये गन, पूरा रेडी टू यूज़ मशीन उसमें इंक्लूडेड होगी। तो दोस्तों, आपको लगाना क्या क्या पड़ेगा, जैसे हमने बता दिया नोजल का सेट, वायर feeder, ये सब तो आपको मशीन के साथ ही मिलेगा। तो आपको मशीन में वेल्डिंग करने के लिए जैसे मिग वेल्डिंग के साथ गैस चाहिए होती है, उसी तरह से laser welding के साथ भी असिस्ट गैस लगती है, जो कि मेरी जो वेल्डिंग पूल है उसको बेसिकली ऑक्सीडेशन से बचाती है, जंग से बचाती है, यानी ख़राब होने, मेरे वेल्ड को ख़राब होने से बचाती है। तो आमतौर पर laser welding के साथ नाइट्रोजन या आर्गन गैस का इस्तेमाल किया जाता है। तो अलग-अलग मेटल के लिए आप थोड़ा अलग-अलग गैस यूज़ कर सकते हैं। कुछ जगह पे जैसे हम सी ओ टू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जब हम एम एस की वेल्डिंग कर रहे होते हैं। तो, तो दोस्तों, जैसे आपको गैस चाहिए तो गैस का रेगुलेटर भी आपको साथ चाहिए। तो ये दो एक्सेसरीज इस मशीन को चलाने के लिए बेहद ज़रूरी हैं, आ, मेरा गैस का सिलेंडर और गैस का रेगुलेटर। वही हम रेकमेंड करते हैं कि अगर आपके यहाँ पावर सप्लाई डिस्टर्ब है या वोल्टेज थोड़ा भी फ्लक्चुएट होता है तो इस मशीन के साथ आप यूपीएस का भी इस्तेमाल करें ताकि मशीन के सोर्स में कोई ख़राबी ना आए।
वोल्टेज ज़्यादा अप डाउन होने से सोर्स में दिक्कत आ सकती है। तो दोस्तों, ये हमने अब बता दिया मशीन के साथ क्या आएगा, क्या आपको लगाना पड़ेगा। तो अब हम दाम की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, जो एक किलोवाट की मशीन है उसका दाम हमने रखा है पाँच लाख बीस हज़ार रुपये। पाँच लाख बीस हज़ार में आपको वायर feeder और वायर feeder के साथ ये सारी नोजल्स, जिससे आप कटिंग, क्लीनिंग और वेल्डिंग तीनों ऑपरेशन कर सकते हैं, सारी चीज़ें मिलेंगी। आपको सिर्फ अपना गैस का सिलेंडर और उसके रेगुलेटर, और अगर आप चाहें तो यूपीएस का इस्तेमाल, तो आपको यूपीएस अपना लगाना पड़ेगा। बाकी सारी चीज़ें आपको इस वेल्डिंग मशीन के साथ मिलेगी। तो पाँच लाख बीस हज़ार प्लस GST में आपको एक किलोवाट की मशीन मिलेंगी, चाहे आप रेकस लें चाहे आप मैक्स लें। वहीं अगर हम डेढ़ किलोवाट की बात करें तो डेढ़ किलोवाट का हमने दाम रखा है पाँच लाख पिचहत्तर हज़ार प्लस GST. अगेन इसमें सारी चीज़ें आपको इंक्लूड करके मिलेंगी, वायर feeder, नोज़ल, ये सारी चीज़ें आपको इसमें इंक्लूड मिलेंगी। वहीं अगर आप दो किलोवाट की मशीन में इंटरेस्टेड हैं तो दो किलोवाट का दाम हमने रखा है सात लाख पच्चीस हज़ार प्लस GST. इसमें भी आपको सारी एक्सेसरीज जो हमने स्टैंडर्ड एक्सेसरीज बताई वो मशीन के साथ आपको मिलेंगी। दोस्तों, जो laser welding machine है वो तीन किलोवाट के लेज़र सोर्स में भी अवेलेबल है। हालांकि तीन किलोवाट का दाम बताने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि laser welding machine की रनिंग कॉस्ट लगभग क्या आती है। आपको एक मोटा-मोटा आइडिया देंगे कि इसकी रनिंग कॉस्ट क्या आती है। तो सबसे पहले जो मेरा खर्चा होगा, एक वो बिजली का खर्चा होगा, दूसरा मेरा गैस का खर्चा होगा, तीसरा मेरा जो मशीन में जो कंज्यूमेबल लगते हैं उसका खर्चा होगा। अगर हम एक किलोवाट के सोर्स की बात करें तो एक किलोवाट का सोर्स लगभग तीन किलोवाट मैक्सिमम पावर लेता है जब वो चल रहा होता है। हालांकि जब हम वेल्डिंग करते हैं तो एक तो हम लगातार वेल्डिंग नहीं करते हैं, दूसरा हम थिकनेस के हिसाब से मेरी मशीन की पावर कम रखते हैं। तो एक किलोवाट का सोर्स, अगर एक किलोवाट की वेल्डिंग मशीन लगाएंगे तो वो दो से तीन किलोवाट मेरी बिजली एक घंटे में खाएगी। तो दोस्तों, ये बिजली का खर्चा हो गया लगभग तीस से चालीस रुपये। गैस का खर्चा मेरी आर जो मेरी मिग वेल्डिंग मशीन है लगभग उसके बराबर ही होता है। तो दोस्तों, ये तो हो गई मेरी बिजली के खर्चे की और गैस के खर्चे की बात। अब हम कर लेते हैं कंज्यूमेबल की बात। तो इस मशीन में जो मेन चीज़ कंज्यूमेबल होती है वो होता है मेरे लेंसेज। तो जो मेरा लेंस होता है लगभग उसकी कीमत साढ़े तीन सौ रुपये होती है। और आप पूछेंगे आप लेंस की लाइफ क्या होती है, तो लेंस जनरली पंद्रह से बीस दिन या एक महीने तक चलता है। हालांकि अगर आप गलत तरीके से वेल्ड करें या गलत गैस लगा दें या गलत वायर लगा दें तो वो जल्दी भी ख़राब हो सकता है, लेकिन आइडियल स्थिति में वो पंद्रह से बीस दिन चलता है। तो ये तो मैंने आपका लगभग सारा खर्चा इस मशीन को रनिंग का बता दिया। आप मोटा-मोटा समझ सकते हैं कि जो रनिंग एक्सपेंस है वो मिग वेल्डिंग के बराबर ही आएगा पर आर बेसिस पे। लेकिन वहीं हम आपको बताना चाहेंगे कि बहुत सारे सिनेरियो में जो laser welding machine होती है उसका, उसकी जो स्पीड होती है, वेल्डिंग स्पीड होती है, वो मिग से ज़्यादा आती है। हो सकता है दुगनी ज़्यादा आए, हो सकता है तीन गुना ज़्यादा आए। तो आपकी मैन पावर बहुत ज़्यादा बचेगी इस मशीन से। तो जो रनिंग कॉस्ट है वो मेरी मिग वेल्डिंग से अगर मैं पर वेल्ड के हिसाब से देखूं तो laser welding machine की कम आएगी, मैन पावर भी कम लगेगी। और जो जैसे मिग वेल्ड कर, करने से डिफॉर्म, जो मेरे वेल्डिंग के पीस डिफॉर्म हो जाते हैं, इस laser welding में वो डिफॉर्मेशन बहुत ही मिनिमल होती है। तो इस तरह से laser welding बहुत सारे सिनेरियोज में हमारी जो रनिंग कॉस्ट है वो मिग वेल्डिंग या बाकी किसी भी वेल्डिंग जो प्रोसेस है उससे बहुत कम ही आएगी। तो दोस्तों अब हम कर लेते हैं तीन किलो वाट की वेल्डिंग मशीन की बात। तो जो तीन किलो वाट की वेल्डिंग मशीन होती है उसकी कीमत हम आपको फ़ोन पे ही बताएंगे, हम वीडियो में नहीं बताएंगे। साथ में हम आपको बताना चाहेंगे कि इस मशीन का दाम जो जब हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं उस टाइम का है, मतलब कि जुलाई 2023 का है। हो सकता है ये वीडियो आप बहुत बाद में देखें, 2024 में देखें, 25 में देखें, तो जो वर्तमान दाम होगा वो आप हमसे संपर्क करके या इस वीडियो में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों laser welding का अगर आप डेमो देखना चाहते हैं तो हमने उस वीडियो का लिंक यहाँ पे दिया हुआ है, तो आप वहाँ पे जाके वो वाला वीडियो देख सकते हैं। और हम आपको बताएंगे कि अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको इसी तरह की मशीनरी की जानकारी हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। हमारे ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।